गुद मॉर्निंग माई दियर स्टुरेंट हाव यू यू आपके सभी कल को सुधार बता है ना जैसे आज आप पढ़ रहे हो पढ़ाई कर रहे हो तो उससे क्या होगा आपको जैसे पहला है इसमें आपको सब्सक्राएं प्रिबादक कर रहे हो तो चलिए चार्ट करते हैं चैप्टर 6 हम लोगों ने प्रीविएस वीडियो में डिसकस किया था हाफ चैप्टर दो तीन पीज़ेस हम लोगों ने पढ़े थे एक बार उसको रिवाइस कर दें किया पढ़ा था हम लोगों ने फिर आगे कंचिन्यू करते हैं इस चैप्टर को ओके प्रोशिजर इन लोगों आपका चैप्टर था इन दिस चैप्टर यूब लर्न हाओ चू यूज ऑसेट ओफ कमांड टूगेदर तो इस चैप्टर में पढ़ना था कि कैसे यूज कियाता है सेट ओफ कमांड एक साथ इन लोगों इमीडियेट मोड एंड प्रोशीजर आटू आपको दिखाई देगा लेफ्ट कॉर्णर में स्क्रीन के जब आप लोगों आप क्या करेंगे लूज करेंगे आप सब्सक्राइब एंड ने कंट्रोब इस ट्रैंसफर टूदा यूजर और सब्सक्राइब पार उत्तंवीन भी चो फो जैसे भी पता है गहां बोलते हैं इसको कशीज को क्रोशीजर को क्या बोलते साथ था Procedure is not a primitive or a command but it is a very important word क्या है कोई command नहीं है कोई primitive नहीं है बट एक बहुत ही important word है जो कि हमारे set of command में लोगों में use होता है The difference between a primitive and a procedure is that primitive is an inbuilt command in logo but on the other hand procedure is a set of primitive that the user defines तो क्या होता है जो difference है प्रिमिटिव और प्रोसीजर हो वस इतना है primitive एक inbuilt command है inbuilt command है जो कि लोगों में होता है वो built नहीं है और उसकी तगह दूसरी जगह देखा जाए तो जो प्रोसीजर है वो set of क्या है प्रिमिटिव है जो कि user क्या करते है डिफाइन करते हैं just concern about something you often do तो इसमें concern दिखाने के जुड़त है कि आप कुछ भी कर रहे हो तो there are certain thing that you have to do and there is usually a best order to do them ठीक है कोई भी काम को करने का certain काम को करने का क्या होता है best order होता है किस तरीके साब उसको करो जैसे आपको for example you wear socks and then shoes जैसे कोई भी काम करने का तरीका होता है किस तरीके साथ अच्छे से किया जाए जैसे यू पहले आपका पहनते हो socks पहनते हो फिर क्या पहनते हो सूस पहनते हो ना पहले क्या पहनते हो फिर आप लोग क्या पहनते हो फिर सूस पहनते हो तो एक यह चैँशन हुआ एक साही रंग से आपने कि बात को करने का थो पहले क्या है बात लेने का थो बात लेने का पहले पहले आप जाओगे तोटी पानी तोटी वह चालो करोंगे फिर टुक्ट इंटिल ना बगट ऍटें तक कि मैं हम भालती की पानी हो जाए लुटी हाँ करोंगे ना सूप आश्थो फे अपने वाज़ करोंगे अपने हारड। अपने पूरे बोड़ी में क्या करोंगे ? फिर उसके बात करोंगे ? फेस्स्ट होत्ते करोंगे ? अपने होत्त पी distract डालै चुछे में क्यों है , यह जाओ फिर उसके बहना ढोत्तत बदए और जो यूँब सिद्ट पर शिज्ट देंगिए ब्रोसीजर का है एक सट आफ कमाणड देख सेट आफ कमांड से पुछी जिए और इस पी चीज को जरू सिब्छ में आप सेट आफ कमांड एक सिस्ट पर्टिकूलर वे जू राइट अप्रूक ना इसीज़ को चीज़ को पर जैसे computer screen पे आप कुछ भी ड्रॉ कर सकते हो लेकिन एक set of primitive से चीक है set of primitive राइट करके आप कुछ भी shape ड्रॉ कर सकते हो screen पे जैसे पहले क्या है title title is used to identify the procedure and it perform those instructions which depend on the procedure title क्या है use होता है प्रोसीजर को identify करने का कि इसके पर्फॉर्म कर रहा है instruction को वह depends किस पे होता है और अपने जाना कि प्रोसीजर क्या होता है प्रिवेस वीटो में कि प्रोसीजर क्या होता है फिर से रिवाइस करा दिया उसके पार्ट के बारे भी हमने इस्थेरा क्या होता है तो पार्स अपने कॉनन कॉन से होते है हैं किसमी फ балरे जाना क्या होता है इससे पहला क्या है title है दूसरा क्या है body है तीसरा क्या है end है कि तीनों चीछ जहां पे हुई समाल लीजे वो क्या है procedure है ठीक है पहला title दूसरा body और तूसरा end एक तरह से इन्ञेसे बनके क्या बना आपका procedure बना है ईहां पर आप नाम की और खाय को पर तो नाम कर लिए पूसर ने हथो ऊसका प्राता होंच एक लाइन थे क्या चैनल भैल रोख्ला बहुत करें ऐसे किया है pentru डॉट मेगा में फ़ेशय प्राइफप्र टु अगर आपको क्वाडिलेटरल ड्रो करना है तो प्रोसीजर ऐसे स्टार्ट होगा टू बॉक्स एंटर और अगर आप एंटर प्रेस करोगे तो आपको यह दिखाए देगा आप जानोगे क्या हुआ यह जो कोशन मार का साइन है वो गायब हो गया उसकी जगह क्या साइन आ गया ग्रेटर देन का साइन आपको दिखाई देगा जब आप एंटर प्रेस करोगे लिखने के बार नेम को तो आप इसको देखोगे कि जो कोशन मार का साइन है वो गायब हो गया उसकी जग इनका मतलब है कि computer क्या कर रहें कि आप कोई command कोई primitive कै'll go बॉडी ऑफ दे प्रोसीजर की जैसे फॉर एक्जामपल काउंटिंग विद ड्राइग बॉक्स ट्राइग बॉक्स करना है आपको पहले क्या लिखा टू बॉक्स एंटर कितना आपको एप डी बताया था फॉरवर्ड और यह एल्टी मतलब लेफ टर्न तो उस तरीके से आप पोटवको जैसे आपको बॉक्स बनाता है और एसी व्यसे आप लिख कर आ पर रहते हो कि आपकी डू स्कृेंशरी और ऊल्डी-जिस तरीके से न ढौन धर चुग को ऊटारी ना रहना है असा तरीक है ऊड़ी होता यह चीकर बीसको शोण फालधा क्या होता एंड बाडी क एंड क्या होता है थर्ड लास्ट पार्ट होता है प्रोसीजर का जो लुक लाइक एस फॉलोज ऐसे दिखाई देता है जैसे टू कुशन मार्क टू बॉक्स टैटल लाइन बता है सबसे पहले उसको करने से क्या होता है स्टार्ट होता है ठीक है एफडी फॉर्वर्ड लेक्ट अफडी फॉर्वर्ड एल्ट यह आपका बूझा हुआ बोडी और नेक्स में एंड लिखके एंटर कर दिया तो एंड लाइन बन लें यह फी ठीक है यह आपका प्रोसीजर होता है primitive int indicate that there are no command to follow primitive int से क्या होता है कि अब कोई command को follow नहीं करना है after end we press enter की we return in logo immediate mode अगर हम end करने के बाद press कर देते हैं enter तो आप कहां चले जाओगे logo immediate mode पे चले जाओगे then it display question mark box is defined तो आपको दिखाए देगा question mark box आपको बन चुका है define हो चुक है we should remember this thing that procedure should include all three part तो आपने इसमें देखा कि procedure में क्या three three no part का होना जरूरी है तभी आपका procedure तयार होगा वरना वो कुछ भी नहीं करेगा ठीक है अगर turtle body end में से कुछ missing लएगा तो आपका draw नहीं होगा जैसे for example if you write अगर two box forward LTE forward LTE पूरा किया अपने और next में क्या किया next में क्या किया it will not do anything LTE 90 पर करके फिर it will not do anything is reset it at home position because we have missed the third part of the procedure so complete the procedure by end line तो आपने क्या देखा यहां पर end नहीं लिखा हमने हमने टू बॉक्स सैटल तो लिख दिया body लिख दिया but end नहीं लिखा तो यह कुछ भी नहीं करेगा यह क्या चले जाएगा home position में दुबारा से चले जाएगा क्योंकि हमने क्या miss कर दिया है third part procedure का miss कर दिया तो आपका यह procedure complete नहीं हुआ है end लिखेंगे enter करेंगे या by pressing F2 we complete our procedure and come out logo editor and see the message procedure name is defined तो अगर आप F2 कर देते हो click कर देते हो तो आपका क्या होगा procedure complete हो जाएगा और logo editor पे आप चले जाओगे और message देख लोगे कि procedure name आपका बन चुका है the word define indicate that our procedure is accepted by logo जो आपका यह defined word क्या होता है यह show करता है यह आपने यहां पर define word देखा था तो define word यह indicate करता है कि आपका क्या हो गया है procedure लोगो ने accept कर लिया है और फिर procedure क्या होगा run करेगा write your procedure name press the enter फिर आप क्या डालोगे procedure name को डालोगे फिर enter press कर दोगे for example to execute box procedure you simply need to write अगर execute box procedure मनाना तो अब क्या करोगे इसको write करोगे box enter after that total performance job इसके बाद आपका क्या होगा वह अपना काम खुछ से कर लेगा ठीक है यहां तक मैंने previous video में पढ़ाया था इसके आगे continue करते हैं linking procedure linking procedure क्या होता है we can create bigger procedure using primitive as procedure आप इससे भी बड़ा बड़ा procedure बना सकते हो क्या करके primitive को यूज करके procedure में we can put any of primitive in a procedure कोई भी put कर सकते हो आप we can also put any procedure in other procedure आप कर सकते हैं जैसे example we can write series of procedure for box of different size देखो क्या करना है हम write कर रहे हैं series of procedure box की different size two box a repeat for fd 25 lt 90 enter and यह क्या हो प्रोसीजर फर्स्ट पहले box की आपने box a बनाया repeat किया for forward direction में क्यातना लेना है और left turn कितना लेना है एंड कर दिया two box b repeat four and यह क्या हो प्रोसीजर second इसी तरह two box c repeat four fd 25 lt 90 end यह तीन प्रोसीजर आपने बनाया कितना टन लेना 25 90 50 90 25 90 तीन प्रोसीजर बनाया calling procedure with another if you use procedure आपने देखा कि number one number two number three यह तीनों प्रोसीजर ने इनको एक साथ कर दिया गया तो क्या हुआ एक दूसरे में क्या हुआ लिंक हो गया ठीक है अब calling procedure within another एक दूसर से क्या है लिंक है sorry calling procedure with another ठीक है another से कैसे होगा if you use procedure name one in another procedure name two then it means you have called procedure one in procedure two अगर आपने यूस किया procedure name one in another name two तो क्या कहला जागा call procedure one in procedure two now make a procedure to show all three boxes like this ऐसा में प्रोसेजर बनाई है जो कि three boxes दिखाए रहे two box enter box a box b box c end तो the new procedure box is using the three procedure box तो new procedure box क्या यूस कर रहा है three procedure box box a box b box c now type boxes box था अभी तक अब boxes होगया तो three boxes होगया तो enter कर दिया so boxes call the three procedure box so boxes call the three procedure आपने क्या बनाया लिंक कर दिया अबव को सारे को और एक न्यू बन न्यू प्रोसेजर बनाया जिसका नाम क्या है boxes जिसको आप procedure में रख सकते हैं now we will make procedure to move the turtle from the end point of one box to the start point of another box तो आप move कर सकते हो end point को one box से one box को start कर दिखते हो और अधर में क्या कर सकते हो end point बना सकते हो जैसे write the following command and observe the turtle यह following command है और turtle हो क्या कर आप observe को जैसे PU enter एंटर के राइट टर्न एंटर फॉर्वर्वर्ट टर्न लेफ्ट टर्न पीड तो if you observe the turtle then you file the turtle move along between the drawing each box without drawing a line तो वो हर बॉक्स को बनाते चला जा रहा है विदाउट एक को लाइन जो किये now write the procedure तो write write करना है procedure को तो आपके करना है to move enter PU enter right turn enter forward enter PG enter LT enter and now will write scatter but before type the line तो आप क्या करेंगे scatter डाल देंगे प्रोसीजर में अलाइन टैप करने जैसे box A move box B move box C now will write second procedure move to spread the box out उसको spread करना है तो आपने क्या डाला to scatter enter box A enter move box enter box B enter move enter box C enter and क्या हुआ आपका यहीं पे खतम हो गया ठीक है आपका प्रोसीजर क्या हो यहीं पे खतम हो गया तो calling procedure with another within another यह आपको टोपिक खतम होता है next topic हम नेक्स वीडियो में continue करेंगे इसके आगे तक आप लोग इस वीडियो को पढ़िए थेडियो में अलुच को लड़े बुक्त आपको को राएचि हो यहीं दो मतापको नेक्रेश् devam पर